कसोटी जिन्दगी की जहां शिवानी ने देख लिया कि सोनालिका अपने भाई से बात कर रही है यह वही भाई है जो कमॉलिका का भाई है काफी एपिसोट पहले हमने आपको बताया था कि एक दिन सोनालिका यह गलती जरूर करेगी अपने भाई से बात करती हूँ यह उससे मिलती हुई पकड़ी जाएगी क्योंकि सभी को पता है कि रॉनित कमॉलिका का भाई है तो भला उसे सोनालिका क्यों बात कर रही है यह सब कैसे होता है चलिए बताते हैं आपको एपिसोड की शुरुवात में आप देखेंगे सोनालिका की ओर एक्टिव कि पूछिए मत इतनी जादा तेंशन इतना जादा नाटक वो बर्दाश नहीं कर पा रही है क्योंकि उसके अंदर दो है कमॉलिका अब कमॉलिका प्रेणा और अनुराग को एक दूसरे के करीब जाते हुए कैसे बर्दाश कर सकती है और अनुराग प्रेणा की केर कर रहा है क्योंकि वो प्रेणेंट है और वो उसी की लेकि बहुत परिशान है और ऐसे में वो से कहता है कि उस तरह उसे डाटना नहीं चाहिए था क्योंकि करके एपिसोड में आपने देखा कि अनुराग ने प्रेणा को डाटा था कि उसे अपने बच्चे का खयाल रखना चाहिए और आज सुबा वो प्रेणा को फोन करता है औ किस तरह अनुराग इस बच्चे की केर कर रहा है जो उसे पता भी नहीं है कि यह उसी का बच्चा है खैर अनुराग का फोन कट होता है और प्रेणा के दिमाग में फिर से सोनालिका कमालिका कमालिका सोनालिका बहुत कंफ्यूज हो गई यह प्रेणा क्योंकि उसे ऐसा लग और वो प्रेणा को कहते है कि वो इसमें उसका साथ देगी, उस पर नजर रखेगी। और तभी, जैसे कि हमने आपको कल बताया था कि मोहिनी को उसकी फ्रेंड कहां जाना है। और ये बेटा शिवानी का भी दोस्त है यानि प्रेणा की बहन का दोस्त है वो शिवानी को फोन करता है अपनी इंगेजमेंट में बुलाता है शिवानी प्रेणा को भी इंसेस्ट करते है चलने के लिए और फाइनली प्रेणा शिवानी को मना नहीं कर पाता है और उसी इंग पटा लगता है लेकिन सोनालिका, ओ माइ गॉड, उसके तो गुस्से का पारा सातवे आस्मान पर बहुच जाता है, कमॉलिका इतनी गुस्सा हो गई है, कमॉलिका चाहे जितनी भी कोशिश कर ले, प्रेरा और अनुराग को एक दूसरे से अलग कर ले की, लेकिन कहीं ने कहीं नियती से इने मिलाने की कोशिश कर रही है, और यहां देखें इसी फंक्शन में एक बार फिर से प्रेरा और अनुराग, जैसे ही वो दोने दूसरे को देखते हैं, बस देखते ही रह जाते हैं, और अनुराग यहां पर प्रेरा की बहुत केयर करता है, वो प्रेरा के लिए एक चेयर भिजवाता है, कि वो अराम से उस जगह बैठ जाएं ये बाद शिवानी को भी बहुत अच्छी लगती है लेकिन ये बाद सोनालिका को उतनी ही जादा इरिटेट करती है अब यहाँ फिर से आपको सोनालिका की ओवर एक्टिंग देखने को मिलेगी भई एक बाद बताओ, संगीत में सा सेर्यूस कर देने वाला डांस कौन करता है यहाँ सोनालिका एक ही मोटिव में लगी हुई है सिर्फ अनराग का प्यार पाना, उसके साथ जिस तरह का हॉट और सेक्सी डांस करती है लेकिन आप नजर रखिए, हमारे अनराग को इसमें कोई इंट्रेस्ट नहीं है वो जितना उसके करीब जा रही है, सोनालिका जितना अनराग के करीब जा रही है अनराग उतना ही इरिटेट होता है वो बचने की कोशिश करता है उसे दूर जाने की कोशिश करता है लेकिन क्या करे उसकी पतनी है यहां सोनालिका प्रेणा को जान बुश के दिखाने के लिए अनुराग के करीब जाती है उसके साथ एक hot और sexy performance देती है प्रेणा को जो कि अच्छा नहीं लगता पर प्रेणा कुछ कहने ही बाती और ना ही यह चीज़े अनुराग को अच्छी लगती है प्रेणा के दिमार्ग में से fake बात चल रहा है कि वो सिर्फ और सिर्फ सोनालिका पर नज़र रखे क्योंकि वो हूँ बहु कमोलिका है अचानक प्रेणा देखती है फिर से एक बार सोनालिका में कमोलिका को वो उसी तरफ फोन को यूज कर रही है जैसे कमोलिका किया करती थी और अचानक एक सर्विन की गलती से उसकी साड़ी दब जाती है सोनालिका की साड़ी दब जाती है सोनालिका बिल्कुल वैसे रियाट करती है जैसे कमोलिका करती थी पर देख लेती है कि बगल में प्रेणा है और वो अपने आपको रोक लेती है प्रेना को अब 99% भरोसा है कि ये कोई और नहीं कमोलिका है और यहाँ जल्दी आप देखेंगे सोनालिका का परदा फास हो जाएगा नहीं नहीं अनुराग और प्रेना के सामने नहीं शिवानी के सामने हमने आपको बता है न सोनालिका कोई न कोई गलती जरूर करेगी वो अपने भाई इसको बुलाती है उसी पार्टी में बाहर वो अपने भाई को बुलाती है और वो इतने गुस्से में रहती है जब भी सोनालिका गुस्से में रहती है उसे खुद को होश नहीं रहता हूँ क्या कर रही है और इसी गुस्से की वज़े से वो ये गलती कर बैठती है वो उस पार्टी में अपने भाई को बुलाती है और अपने भाई से कहती है प्रेणा को जान से मारना होगा उसे रास्ते से हटाना होगा प्रेणा शर्मा मेरे लिए बहुत बड़ी मुसीबत बन गई है वो अपने भाई से बात करी होती है और तभी शिवानी देख लेती है शिवानी का शक पूरी तरह से यकीन में बदल जाता है भला कमॉलिका का भाई सोनालिका से क्यों बात कर रहा है भला सोनालिका को कमॉलिका के भाई से क्या मतलब वो समझ जाती ही ये कोई और नहीं ये कमॉलिका है और वो ये बात जा कि प्रेणा को बताएगी और वो अनराप को तकलिफ नहीं प्रचाना चाहती यानि अभी कुछ दिन ये सोनालिका और प्रेडा का ड्रामा चलता रहेगा ये लुकाचिपी का केल भी और दिन आप देखेंगे देखते हैं और सोनालिका कौन कौन सी गलती करती है आप तो प्रेडा इनी शिवाली भी उसके पीछे पड़ गई है कैसे होती है सोनालिका एक्सपोद ये सारे टोस्ट ये सारे अपडेट्स हम आप तक पहुचाते रहेंगे तिल दिल टेक केर थी बाई बाई